नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आप भी अपने ज़िले की मेरिट लिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं तो दोस्तों यह जानकारी आपके लिए है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोस्तों जब भी आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, आपको इसी ऑफिशियल वेबसाइट से अपनी मेरिट को डाउनलोड करना होगा। साथ ही दोस्तों कुछ जिलों की मेरिट लिस्ट तैयार होने जा रही है और एक बड़ा नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है जो हम आपको यहाँ पर दिखाने जा रहे हैं। दोस्तों जैसे सरकार द्वारा आंगनवाड़ी के तहत नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो आपको यहाँ पर, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ एक शासनादेश जारी हो जाएगा। जैसे कि पहले भी यहाँ पर कुछ शासनादेश जारी किए गए हैं और दोस्तों पीडीएफ के रूप में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पीडीएफ भी डाउनलोड किए गए हैं। तो दोस्तों आप अपना जो मेरिट लिस्ट है वह इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों क्या नोटिफिकेशन है उसके बारे में हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। साथ ही दोस्तों आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको योजनाओं से रिलेटेड और भर्ती से रिलेटेड जानकारी दी जाती है।
दोस्तों, उत्तर प्रदेश के ग्रामीण इलाकों में बने आंगनवाड़ी केंद्रों में राज्य सरकार की योजनाओं के कुशल क्रियान्वयन के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री व आंगनवाड़ी सहायिका के पदों का सृजन किया गया है। इन इलाकों में दोस्तों, यानी कि जो ग्रामीण इलाके हैं उनमें आंगनवाड़ी केंद्रों में महिलाओं की भर्ती निकाली गई है। इन केंद्रों में महिला कर्मचारियों की तैनाती की जानी है। आपकी जानकारी लिए बता दें कि यूपी के कई शहरों में काफ़ी लंबे समय से आंगनवाड़ी केंद्रों में कर्मचारियों की कमी बनी हुई थी, जिसे पूरा करने के लिए हाल ही में बाल विकास सेवा एवं पुष्ट आहार विभाग उत्तर प्रदेश की ओर से अलग-अलग तिथियों में भर्ती आयोजित की गई थी। जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि आंगनवाड़ी के तहत जो भर्ती कराई गई है वह सभी जिलों की एक साथ भर्ती नहीं की गई है। सभी जिलों की अंतिम तिथि निर्धारित की गई थी और वह अलग-अलग अंतिम तिथि। लेकिन दोस्तों करीब अब भी 10 से 15 जिले ऐसे हैं जिनमें ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। दोस्तों काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि सर हमारे ज़िले में कब से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कराई जाएगी, तो आपको उसके बारे में भी बताया जाएगा कि आपके ज़िले में कब से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कराई जाएगी और साथ ही जिन जिलों में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है तो वह ज़िले दोस्तों अब अंतिम छोर पर है।
जिन आवेदकों ने आवेदन किया हुआ है वह सभी अपने ज़िले की मेरिट लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं, तो उनकी मेरिट लिस्ट कब आएगी दोस्तों वह भी हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। इस भर्ती प्रक्रिया में उम्मीदवारों का चयन मेरिट के आधार पर किया गया था। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इसके लिए कोई भी एग्जाम यहाँ पर नहीं लिया गया है और इसका आवेदनकर्ताओं को इंतजार बना हुआ है। इस मेधा सूची की पुख्ता जानकारी के उम्मीदवारों को आईसीडीएस यूपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करते रहना है। ये दोस्तों, अगर आपने भी आवेदन किया हुआ है तो हम आपको एक सलाह देते हैं कि दोस्तों आप जो आईसीडीएस की ऑफिशियल वेबसाइट है उसको चेक करते रहिएगा, क्योंकि जो आपकी मेरिट लिस्ट आने वाली है वह दोस्तों सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही अपलोड की जाएगी और वहीं से ही आप अपनी मेरिट लिस्ट को चेकआउट कर पाएंगे और दोस्तों आप पीडीएफ के रूप में भी डाउनलोड कर पाएंगे। वहीं दोस्तों आगे जानकारी दी गई है कि आपकी जो ज़िले हैं किन किन ज़िलों में मेरिट लिस्ट बनने जा रही है उनके बारे में भी दोस्तों हम आपको यहाँ पर जानकारी दे देते हैं। दोस्तों जो आपका यहाँ पर चयन होने वाला है वह किस आधार पर किया जाएगा वह दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। आवेदक का जो सिलेक्शन होगा वह मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा और यूपी anganwadi merit list बनते समय दोस्तों आपके जो अंक होंगे वह दसवीं, बारहवीं और स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन के अंक आपके जोड़े जाएंगे। यहाँ पर कुछ आवेदक ऐसे भी होंगे कि जिनके पास ग्रेजुएशन से ऊपर की भी योग्यता होगी, लेकिन दोस्तों जो ग्रेजुएशन से ऊपर की योग्यता है उनका एक भी अंक आंगनवाड़ी के जो यहाँ पर मेरिट लिस्ट होगी उसमें नहीं जुड़ेगा। केवल और केवल आपके ग्रेजुएशन तक ही अंक anganwadi merit list में जोड़े जाएंगे। सही दोस्तों, अगर आपके पास दसवीं है तो आप किस प्रकार से अपनी मेरिट लिस्ट निकाल सकते हैं उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों क्योंकि सभी के पास ग्रेजुएशन नहीं है, किसी के पास दसवीं है तो किसी के पास बारहवीं है। तो अगर आपके पास दसवीं बारहवीं है तो आपको दोनों क्लासों के जो अंक है वह परसेंटेज दोस्तों आपको जोड़ देनी है। सपोज that दोस्तों जैसे कि आपके यहाँ पर पचास परसेंट दसवीं में है और प्लस यहाँ पर जो आपकी बारहवीं है, बारहवीं में आप साठ परसेंट अंक मान लीजिए। अब दोस्तों जो भी इसकी योग्यता होगी यानी कि जो भी इसका उत्तर आएगा, जो भी इसकी परसेंटेज आएगी, तो अब दोस्तों आपको करना क्या है, दोनों क्लासों का जो परसेंटेज होगी उसको आपको दस से भाग कर देनी है। ठीक है दोस्तों, दस से आपको भाग कर देनी है और भाग करने के बाद जो भी आपका उत्तर आएगा दोस्तों वही आपकी दोस्तों मेरिट लिस्ट होगी। इस आधार पर आप अपनी मेरिट लिस्ट को घर बैठे ही निकाल सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं उन जिलों की जिनमें सरकार आपकी मेरिट लिस्ट तैयार करने की तैयारी कर रही है।
दोस्तों यहाँ पर जो आपका पहला जिला है वह आपका बलिया है। बलिया ज़िले की मेरिट लिस्ट आपको जल्द ही देखने को प्राप्त होगी, क्योंकि इस ज़िले की जो मेरिट लिस्ट है वह दोस्तों बनाने की तैयारी की जा रही है। वहीं दोस्तों आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है वह दोस्तों बागपत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं बागपत ज़िले में भी काफ़ी समय हो गया है आवेदन किए हुए समाप्त हुए। तो दोस्तों आप बागपत ज़िले की भी मेरिट लिस्ट को जल्द ही चेकआउट कर पाएंगे। और दोस्तों हो सकता है कि बागपत की जो मेरिट लिस्ट है वह नवंबर माह में ही जारी कर दी जाए। सीधे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। अगर आपकी ज़िले की मेरिट लिस्ट जारी की जाती है तो दोस्तों आपको आईसीडीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है और वहां पर जाकर आपको अपनी मेरिट लिस्ट को चेक कर लेना है। ध्यान रहे जिसका नाम मेरिट लिस्ट में फर्स्ट नंबर पर होगा उन्हीं का सिलेक्शन किया जाएगा, क्योंकि आपकी जानकारी बता दें कि एक गांव में दोस्तों एक गांव में एक महिला का ही यहां पर चयन किया जाएगा, ना कि दोस्तों अदर का। यहाँ पर केवल एक ही महिला का चयन होने वाला है, चाहे आपके गांव में से चार महिलाओं ने आवेदन किया है या फिर पांच महिलाओं ने आवेदन किया है। लेकिन ध्यान रहे अगर कोई विधवा है, विधवा ने आवेदन किया हुआ है तो सबसे पहले सिलेक्शन यहाँ पर महिला का ही किया जाएगा जो विधवा होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला दिया गया है वह भी हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। नेक्स्ट जिला है आपका यहाँ पर बलरामपुर। अब दोस्तों बलरामपुर जिले की भी मेरिट लिस्ट सरकार द्वारा तैयार करने की तैयारी की जा रही है और जल्द ही आप अपनी बलरामपुर जिले की भी मेरिट लिस्ट को चेकआउट कर पाएंगे। फिर दोस्तों आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है वह दोस्तों ब्राच है। ब्राच में भी आपकी मेरिट लिस्ट जल्द ही सरकार द्वारा जारी की जाएगी। हो सकता है कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वह दिसंबर के फर्स्ट हफ्ते में ही जारी हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है, अब चलते हैं नेक्स्ट जिले की ओर। यहाँ पर नेक्स्ट जिला आपका दिया गया है बाराबंकी। दोस्तों बाराबंकी की भी जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वह समाप्त हुए काफ़ी लंबा समय हो गया है। तो दोस्तों आपके ज़िले की भी मेरिट लिस्ट जल्दी जारी होने वाली है। आपको बताना चाहेंगे कि सभी जिलों की मेरिट लिस्ट एक साथ जारी नहीं की जाएगी। जिस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी, सभी जिलों की अंतिम तिथि अलग अलग थी और दोस्तों अलग अलग ही आपके ज़िले में ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई थी। तो इसी प्रकार से आपकी जो मेरिट लिस्ट है वह दोस्तों अलग अलग निर्धारित की जाएगी, अलग अलग आपकी जारी की जाएगी। हो सकता है कि इसमें दोस्तों आपकी दस जिलों की मेरिट बनाई जाए या फिर आपकी दोस्तों तीस जिलों की मेरिट बनाई जाए, यानी कि दोस्तों जिले वाइज आपकी मेरिट लिस्ट को जारी किया जाएगा। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है वो दोस्तों बांदा है। बांदा जिले की भी मेरिट लिस्ट आपको जल्द ही प्राप्त होगी, क्योंकि बांदा जिले की भी काफ़ी समय हो गया है कि ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो समाप्त हुई थी दोस्तों, तो बांदा जिले की भी मेरिट लिस्ट आपको जल्द ही देखने को प्राप्त होगी। फिर दोस्तों आपका यहाँ पर जो नेक्स्ट जिला है वह बस्ती है। बस्ती जिले में भी आपको जल्द ही आपकी मेरिट लिस्ट देखने को प्राप्त होगी।
अगर इस लिस्ट में से आपका नाम ना मिले, आपके ज़िले का नाम ना मिले, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों काफ़ी कमेंट आ रहे हैं जो दोस्तों हम आंसर नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन उनके ज़िलों की छानबीन चल रही है और जैसे हमें कोई भी रिपोर्ट मिलती है, चाहे वो media रिपोर्ट के थ्रू हो या फिर दोस्तों सरकार के थ्रू, उसकी जानकारी आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। अब भी दोस्तों आपको बता दें कि जो हम जानकारी आपको दे रहे हैं यह media रिपोर्ट के मुताबिक है, ना कि दोस्तों किसी ऑफिशियल वेबसाइट के जरिए। हम केवल आपको media रिपोर्ट के मुताबिक बता रहे हैं। जो media रिपोर्ट के आंकड़े हैं दोस्तों वही हम आपके सामने रख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बस्ती बस्ती भी बताया जा रहा है कि आपको जल्द ही आपके ज़िले की मेरिट लिस्ट प्राप्त होगी। अब दोस्तों यहाँ पर आपका नेक्स्ट ज़िला है बरेली। अब दोस्तों बरेली ज़िले की भी मेरिट लिस्ट आपको जल्द ही देखने को प्राप्त होगी। media रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि इस ज़िले की मेरिट लिस्ट नवंबर के लास्ट हफ्ते में जारी की जा सकती है। और दोस्तों अगर आपने भी बरेली ज़िले से आवेदन किया हुआ है और आपने अभी तक दस्तावेज जमा नहीं किए हैं तो आप अपने ब्लॉक में जाकर संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पर पूछताछ कर सकते हैं, जानकारी दे सकते हैं कि आपके ज़िले में जो दस्तावेज है वह जमा किए जाएंगे या नहीं, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़िलों में जो दस्तावेज थे वह जारी जमा किए गए हैं और नोटिफिकेशन भी जारी किया गया था। अगर आपके ज़िले में नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है तो आप अपने ब्लॉक में जाकर संपर्क कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपका नेक्स्ट ज़िला है बदायूं। बदायूं ज़िले में भी आपकी मेरिट लिस्ट सरकार द्वारा जल्द ही जारी होने वाली है और दोस्तों आप अपनी मेरिट लिस्ट को इसी माह में, यानी कि नवंबर माह में ही आप चेकआउट कर पाएंगे। अब दोस्तों अगर इस ज़िले में से, इस लिस्ट में से आपका नाम ना हो, आपके ज़िले का नाम ना हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। और आपसे हम निवेदन करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दोस्तों, ताकि आने वाला जो नोटिफिकेशन है वह आपको मिल सके। अब दोस्तों आपसे चाहते हैं इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।